दोस्तों, दोस्तों, चीन के बारे में एक पुरानी काहवत तो काफी मसूर है, कि यहाँ टेबल कुर्षी को छोड़ कर हर चारपयरो वाली चीज खाई जाती है चाइना में कई ऐसी चीज़े भी होती है जो कि कहीं और नहीं होती चैना नकली माल बेजने में भी सबसे आगए है भारत में चैना से काफ़ी सामान इंपोर्ट किया जाता है लेकिन कई बार इन चीज़ों के नकली होने की वज़े से भारत सरकार ने इन पर बेन लगा दिया है चीन के कई रेस्टरांट्स में असली मटन के जगे लोगों को नकली मटन ही परोस दिया जाता है दोस्तो चाइना के इन चीजों को देखते हुए भारत में भी कुछ वेपाली चंद मुनाफ़ा कमाने के चक्कर में लोगों के हेल्थ के साथ खिलवार कर रहे हैं इसलिए जरूरी है कि आप बाहर से कोई भी खाना खरीते वक्त सतर करें और जितना हो सकते उतना बाहर के खाने को एवाइड करने की कोशिस करें दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको चाइना की उन काली कर्टूतों के बारे में बताने जा रहा हूँ जिससे इंस्पायर होकर भारत के वैपारी भी ये चीज़े सीख रहे हैं दोस्तो आपने अपने जीवन में कम सकम एक बार चाउमीन तो खाई ही होगी लेकिन के आप जानते हैं कि चीन में जानवरों को खिला जाने वाले सड़े और फफूंद लगे अनाज में सल्फर डियोकसाइड मिलाकर राइस नूडल्स बनाया जाता है इस तरह से बनाया गए राइस नूडल्स को खाना आपके लिए कितना खतरनाक हो सकता है इसका अंदाज़ा तो आप खुदी लगा सकते हैं चाइना के लोग सबसे ज़्यादा कीडे मकोडे और अजीबो गरी तरह के मांस खाना पसंद करते हैं और इन सब का फायदा उठा कर चाइना के वैपारी, चुहे, उद्विलाव और लोमडी के मांस को मटन बता कर बेच देते हैं और लोग चुहे का मांस पहचान न पाएं इसलिए उनके मांस में जेलेटीन, नाइट्रिक और लाल रंग मिलाकर बेच दिया जाता है और सिर्फ यही नहीं दोस्तो चाइना में बेची जाने वाली आधि से अधिक सराब भी नकली ही होती है लोगों को असली और नकली मटन में पहचान कराने के लिए चाइना के पूलिस ने वहाँ के सोसल नेटवर्किंग साइट्स में कुछ वीडियो टूटूरियस भी जारी किये हैं चाइना में हर साल जून में डॉग मीट फेस्टिबल मनाया जाता है एक अनुमान के मुताबिक पूरे चाइना में हर साल एक से दो करोड डॉग्स मार दिये जाते हैं और अकेले इस dog meat festival में 10,000 से भी अधिक कुत्तों को मार दिया जाता है चाइना में सहद भी नकली ही बनाकर बेची जाती है और ये 1 किलो नकली सहद मातर 100 रुपे में तयार हो जाती है फिर बाद में इनकी ब्रांडिंग करके इस नकली सहद को 5-600 रुपे प्रती किलो के रेट पर बेचा जाता है दोस्तों अगर आप सोसल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं तो आपने चाइना के प्लास्टिक चावल के बारे में जरूर सुना होगा जो कि भारत में भी पाए गये थे नकली चीजे बनाने में चीन इतना आगी निकल चुगा है कि उसने चावल भी नकली बना लिये है चावल में इन चावलों को प्लास्टिक रहस भी कहा जाता है और ये चावल सकरकंद और आलू के साथ कुछ सिंथेटिक चीजे मिला कर बनाई जाती है ये ऐसे चावल हैं जो कि पकने के बाद भी मुलायम नहीं होते अब जाहिर है कि भला प्लास्टिक की बनी हुई चीज भी कहीं पकती है चीन में ये चावल खाने के वज़े से काफी लोग बिमार पड़ चुके हैं लेकिन चावल सरकार की लापरवाही के वज़े से ये चावल आज भी चीज में धढलले से बिक रहे हैं एक बाइमल प्लास्टिक बैक को बनाने में तीन कटोरी प्लास्टिक लगती है तो इसका मतलब ये कि अगर आपनी तीन कटोरी नकली रैस खा लिए तो इसका मतलब कि आप एक बाइमल प्लास्टिक का बैक खा चुके हैं अब आप खुद ही ये सोच सकते हैं कि ये चावल खाना कितना खतरनाक है और आपको ये बद जनकर हैरानी होगी कि चीन में हर सल 10 मिलियन टन चावल बेचे जाता है जिसमें से लगबग 5 मिलियन टन चावल नकली होता है चीन में एक और बहुत ही दिल्चस्प प्रथा प्रचलित है यहां वर्जिन लड़कों की यूरीन में अंडे उबाल कर खाय जाते हैं मानेता है कि ऐसा करने से कमर, कंदो, घुटनों और जोइंट्स में दर्द नहीं होता और इसे के साथ साथ इंसान दिन भर एनर्जेटिक भी बना रहता है और इसके अलावा यहां कॉक्रोच, चुहे, कुटे, सांप और मगरमच तक खाया जाता है तो दोस्तों यह है चाइना के फूड चैनल की असली सच्चाई दोस्तों चाइना के बारे में ऐसी बाते जानकर आपको कैसा लग रहा है नीचे कमेंट करके जरू कर रहा है उपर आए बटन पर क्लिक करके आप वो वीडियो जरूर देखिएगा बहुत ही महत्तपूर जानकरी दे गई उस वीडियो में धन्यवाद